लाल गंग थाना चेतर के पोजिया गाउं में बागीचे में आम चुनने गया किसूर की करंट लगने से मौत हो गई या घटना नगर परिशत चेतर के वाड नमबर 26 पोजिया गाउं निवासी सुरेश पासवान के पुत्र 16 वर्षिय करंट कुमार के साथ हुई है इस थानियों लोगों ने बताया कि आम के बागीचे में एक ट्रांसफरमर है जिसके पास बिजली के कई तार गिरे हुए हैं और उसी तार की चपिट में आने से किसूर की मौत हुई है इस थानियों लोगों ने यह भी कहा कि नगर छेतर में कई ऐसे ट्रांसफरमर एवन बिजली के पूल हैं जहां कई जगा ट्रांसफरमर से सटे जमीन पर तार गिरे हैं तो कुछ जगों पर लटके हुए हैं लेकिन बिजली विवाग उस पर ध्यान नहीं देता है जिस कारण आए दिन करंट लगने के कारण हाथसे की संभावनाय बनी रहती है करंट लगने के बाद परिजली विवाग के खिलाफ लोगों में आक्रोस देखा जा रहा है गटना की सूचना मिलते ही लाल गन्ग पुलिस पहुँचकर सब को कबजे में लेते हुए जाँच में जुट गई सब को पुस्ट माटम के लिए हाजीपूर स्रदर अस्पताल भेज दिया गया सूचना मिलते ही नगर परिशत के सभापती कंचन कुमार अपने वाडपार सद्यों के सांथ अस्पताल पहुचे परिजिनों को धांडस बढ़ाया और विजली विवाग पर लापरवाही का आरोप लगाया है इस पर पहले हम के इस डियो साब से बात हुई है और इजे साब से भी हमारी बात हुई है तो नगर परिशत के तरफ से उनको ये कहा गया है कि पुरे लाल गज में जगा जगा ये कहीं तार दरज़र इस्तिती में है और कहीं कहीं जो टांस्फर्वन पर भीगास वगर उग अधूग चुका है इस सब को दुरूस्त करवा जा उन्होंने हमको अस्वस्त किया आने वाले अगले महिने तक ये काम ये पूरा कर लिया जागा हाला कि जब इस मामले में विभाग के SDO और JEE से बात की गई तो उन्होंने इस आरोप को सिरे से खारिश कर दिया उनका कहना था कि विभाग हर पल्चो करना है कहीं से भी तार तूटने की बात नहीं है हाथ से की कोई और वजह रही होगी इसकी जाच की जाएगी जहां कहीं से भी जब भी बिजली से सम्बंधित जो भी सिकायते आती है उसी ततकाल ठीक किया जाता है ताकि किसी को कोई परिशानी ना हो परिशेट जाता है झाल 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 झाल